Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग sleeves ki cutting सीखने वाले हैं बिल्कुल बेसिक से। तो मेरे पास एक रिक्वेस्ट आई थी कि दी मुझे आस्तीन जब भी बनाती हूँ तो वो छोटी हो जाती है, तो मतलब कि वो बिल्कुल जितनी लेंथ हमको रखनी होती है वो लेंथ उतनी नहीं रहती है, छोटी हो जाती है। तो इसका मैं बिल्कुल प्रॉपर वीडियो बिल्कुल बेसिक से बताऊँगी कि आपकी आस्तीन क्यों छोटी होती होगी। तो ये प्रॉब्लम शायद काफ़ी लोगों को हो रही होगी। तो आज का इस वीडियो देखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसकी कटिंग हम लोग पेपर में देखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये है हमारा पेपर, इसको मैं पूरा ओपन कर लेती हूँ इस तरह से, ठीक है। तो जैसे ये हमारा हो कपड़ा आस्तीन वाला, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने अपना पेपर ले लिया है और इसको हमको डबल फोल्ड करना है। एक बार इस तरह से हमने इसको फोल्ड कर दिया, ये देखिए। और फोल्ड करने के बाद इसको हम फिर से एक बार फोल्ड कर देंगे तो ये हमारे फोर फोल्ड में हो जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमारी दो आस्तीन निकल के आएंगी, ठीक है। दोनों आस्तीन हमारी यहाँ से निकलेंगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से ये हमने अपने कपड़े को फोर फोल्ड में कर लिया, ठीक है। और अब फोर फोल्ड में करने के बाद देखो इधर साइड हमारा कपड़ा बंद होगा, ठीक है। जिधर साइड से हमको अपनी आस्तीन की लंबाई रखनी है वो हमारा कपड़ा बंद होना चाहिए। और एक साइड ये हमारा बंद है फिर भी तो ये तो कट हो जाएगा, तो ये हमारा लगेगा आर्म होल साइड और ये लगेगा हमारा आगे की साइड नाप का, यानी कि बॉटम वाला निशान लगेगा इधर साइड। और नीचे की तरफ ये हमारी आस्तीन का फिटिंग वाला नाप लगेगा। तो अब सबसे पहले ये जो कपड़े का बंद भाग है ऊपर साइड दोनों, तो यहाँ से हम अपनी आस्तीन की लेंथ लेंगे। तो लेंथ हमको कितनी लेनी है, देखो जैसे जैसे अब आप कह रहे हो कि छोटा हो रहा है हमारा आस्तीन, ठीक है। तो छोटा क्यों हो रहा है, आप कम कट कर रहे होगे या फिर आप जैसे अस्तर वाला आस्तीन कट करते हो सेम वैसे ही आप नॉर्मल ब्लाउज का भी कट कर लेते होगे, तभी आपका आस्तीन छोटा हो जाता है। तो आपको जैसे कि अगर आप आस्तीन बना रहे हो, अस्तर वाले ब्लाउज की आस्तीन बना रहे हो, तो फिर अस्तर वाले में आपको सिर्फ हाफ इंच प्लस करना है। हाफ इंच हम केवल क्यों प्लस करते हैं, देखो इधर साइड हमारा सवा इंच या फिर एक सूत इस तरह से हमारी सिलाई में कपड़ा चला जाता है, ठीक है। और इधर साइड हमारा एक सूत ही जाता है, ज़्यादा नहीं जाता है, सिर्फ एक सूत सिलाई में जाता है, क्योंकि हम मेन फैब्रिक को इसमें जब जोड़ते हैं तो सिर्फ एक सूत लेके और उसको पलट देते हैं, ठीक है। एक सूत का कपड़ा हमने यहाँ पे लिया और इधर हमने लिया सवा इंच, ठीक है। और सवा इंच या फिर एक पॉइंट और ले लेते हैं यहाँ पे। तो इस तरह से हमको अपने अस्तर वाले ब्लाउज में केवल हाफ इंच आस्तीन की लंबाई जितनी रखनी है उसमें से हाफ इंच प्लस कर लेना है। और जैसे कि बिना अस्तर वाला ब्लाउज बना रहे हैं, नॉर्मल आस्तीन कट कर रहे हैं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, आपको उसमें कुछ हाफ इंच ही प्लस करना है, ठीक है। लेकिन हाफ इंच प्लस करने से पहले आपको जितना मोड़ना है कपड़ा आगे की साइड से, ये हमारी आस्तीन का आगे का भाग होगा ना, तो इसको हमको क्या करना है, ऐसे फोल्ड कर लेना है कपड़े को। तो अगर आप यहाँ पे जितना फोल्ड कर रहे हो, जैसे हमने इतना लिया तो इतना तो पूरा इतना हमारा एक बार में फोल्ड हो जाएगा, यानी कि इधर से अभी थोड़ा सा आगे से फोल्ड होगा, कपड़ा कटा वाला अंदर जाएगा और इतने में हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हमने आगे से पहले इतना फोल्ड कर दिया। अब हमें इस कपड़े से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब हमारी जितनी आस्तीन की लेंथ है, जैसे कि अगर आपको चार इंच, साढ़े चार इंच, पाँच इंच जितनी रखनी है, तो अब आप जैसे यहाँ पे हमको रखनी है चार इंच, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पूरा साढ़े चार इंच पर निशान लगा लेंगे। तो अब ये कपड़े से हमें कोई मतलब नहीं है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे निशान लगा लेंगे, ठीक है। तो हाफ इंच हमने जो लिया तो ये सिर्फ हमारा इधर साइड आर्म होल साइड जुड़ जाएगा जाके। तो इस तरह से ये हमने इस तरह से अपने आस्तीन की लंबाई निकाल ली। अब लंबाई निकालने के बाद ये देखो इधर साइड जो हमारा है ये हमारा आर्म होल में जुड़े जाके और ये हमारी फिटिंग होगी। तो आर्म होल के साइड हमें कितना लेना होता है, हमने कि जब भी आस्तीन बताई है आपको तो हमेशा आपको इसका मेथड मैंने बताया है। जैसे हमारा जितना चेस्ट होता है, चेस्ट का हमें चौथा भाग निकाल लेना है और चौथे भाग निकालने के बाद यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। जैसे कि हमारा चेस्ट जितना है उसका हमने चौथा भाग निकाला, तो चौथा भाग निकालने के बाद जैसे यहाँ पे आया आपका आठ इंच हो सकता है, आपके केस में नौ इंच हो सकता है। जब आप अपना ब्लाउज़ बनाओगे तो उसी के अकॉर्डिंग निकाल लेना, ठीक है। और निकालने के बाद यहाँ पे लंबाई ये वाली नाप लगा लेना, एक लाइन ड्रॉ कर लेना इस तरह से। तो ये हमने नौ इंच पर निशान लगाया, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब ये नौ इंच पर निशान लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इधर साइड जितना हमारा कपड़ा है यहाँ से जैसे इतना जितनी लंबाई हमने इधर ली उतना ही इधर भी आएगा। तो देखो इस तरह से यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली। अब ये लाइन ड्रॉ करने के बाद क्या करेंगे, इस तरह से यहाँ पे हमको आस्तीन का शेप हमें किस तरह से डाउन करनी होती है, इसका मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया है कि हमें एल्बो स्लीव्स में कितना डाउन करना होता है, फुल स्लीव्स में कितना डाउन करना होता है। तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। तो इसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे डेढ़ इंच का निशान लगा देंगे इस तरह से। ये हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया, जो यहीं से हम ऊपर की तरफ इस तरह से लाइन मिला लेंगे। ये वाले लाइन से यहाँ तक इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये मैं कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली। अब लाइन ड्रॉ हमने ये क्यों की है, अब हमें इसी तरह से नहीं कट करना है, इसमें हमको गोलाई देनी है क्योंकि ये हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा। तो यहाँ पे हमें आस्तीन का शेप देना होता है, तो इस आकार का यहाँ पे हम शेप देते हैं। तो ये मैं आपको लगा के दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से ये हमने अपने आस्तीन का शेप दे दिया। अब मैं आपको बता दूं कि छोटी क्यों होती होगी आपकी आस्तीन। देखो जैसे हमने ये इस आकार का शेप दिया तो आप हो सकता है इधर भी गोलाई कर देते होगे, या देखो इस तरह से अगर आप इधर अंदर की तरफ चौक लगा दोगे और यहीं से कट कर दोगे तो आपका तो यहीं से ही आपका सवा इंच कपड़ा चला जाएगा, तो फिर छोटी तो हो ही जाएगी आपकी लेंथ में। यही तो लेंथ है हमारी, और यहाँ से अगर आपने कपड़ा कट कर दिया तो छोटी हो जाएगी। तो इसलिए हमें यहाँ पे निशान लगाते समय ध्यान रखना है।
और ये जो हम कपड़ा प्लस करते हैं, जैसे जैसे हम बिना अस्तर वाला ब्लाउज़ बना रहे हैं और उसके लिए आस्तीन कट कर रहे हैं, तो फिर आपको ये इस तरह से नहीं कट, इस तरह से कर लेना है अपने आगे को। जितना जितना चौड़ा आपको आगे के साइड फोल्ड करना है, तुरपाई करनी है या फिर सिलाई वाली ही आस्तीन बनानी है, तो आप उतना कपड़ा फोल्ड कर लीजिएगा पहले, और उसके बाद आप लेंथ ले लीजिएगा और लेंथ में हाफ इंच प्लस करिए, बस इस तरह से निशान लगा लीजिए। अब इतना निशान हमारा कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब इतना निशान कंप्लीट करने के बाद इधर साइड से हम क्या करेंगे, अपने बॉटम का निशान लगाएंगे, यानी कि आपके आस्तीन का जितनी की फिटिंग का नाप है वो लगा लीजिएगा, ठीक है। तो इस तरह से जैसे मैंने छः इंच पर लगाया, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे कपड़े के लिए मार्जिन लेंगे। तो मार्जिन का कपड़ा आप यहाँ पे डेढ़ इंच आस्तीन में डेढ़ इंच या फिर दो इंच ले सकते हो, तो जितना आप लेना चाहो यहाँ पे आप मार्जिन ले लीजिएगा। तो यहाँ पे डेढ़ इंच तो ज़रूर ही लेना, ठीक है। इस तरह से ये हमने दो निशान लगाए। अब ये निशान लगाने के बाद यहाँ से हम इस तरह से अपने बिल्कुल लाइन ड्रॉ कर लेंगे ये निशान से, और यहाँ पे जो हमने इस तरह से ये जो हमने डेढ़ इंच पर निशान लगाया था ना, यहीं तक हमको एक लाइन ड्रॉ करनी है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली। अब ये वाली फिटिंग वाली लाइन भी यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे। तो देखो फिटिंग वाली लाइन हमें इधर साइड कितने लेना है, इधर हाफ इंच छोड़ के, और यहाँ पे हम फिटिंग वाली लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमको अपने आस्तीन का निशान लगाना होता है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे ही कट कर लेंगे। तो कट करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से ये हमने इसको कट कर लिया है अपनी स्लीव्स को। अब इसको मैं पूरी ओपन करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, अब ये देखो इतना आस्तीन कट करने के बाद हमको क्या करना होता है, देखो सीधा साइड हमारा अंदर की ओर होना चाहिए और इधर का भी सीधा साइड अंदर की ओर होना चाहिए और उल्टा भाग हमारा बाहर की तरफ दोनों का होना चाहिए। यानी कि जैसे ये हमारा बाहर साइड है और ये हमारा बाहर साइड उल्टा साइड है, ठीक है। उल्टा उल्टा हमारे दोनों बाहर साइड है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से रखने के बाद हमको आस्तीन डाउन करनी होती है एक साइड से। ऐसे हमने रखा और दोनों आस्तीन को हमको एक साइड से डाउन करेंगे तो ऐसे हाफ इंच पर हम बिल्कुल सेंटर से हाफ इंच पर निशान लगाएंगे ऐसे, और यहाँ पे हम ऐसे गोलाई दे देंगे। तो यहाँ पे हमको हाफ इंच, ये हमारा फ्रंट पार्ट में जुड़ता है जाके, तो हमें फ्रंट पार्ट में इतना हमें अंदर की साइड डाउन करना होता है, वरना फिर हमारे आस्तीन में झोल आ जाता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने यहाँ पे गोलाई दे दी। अब हम इसको इसी तरह से कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने इसको हाफ इंच डाउन भी कर लिया। अब हमारी पूरी आस्तीन कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। अगर आप सीधे डायरेक्ट कपड़े पे नहीं बनता है तो आप क्या करिए, इसी तरह से पेपर की कटिंग कर लीजिएगा और जितनी लंबी आस्तीन आपको रखनी है सेम वैसे ही आप कट कर लीजिएगा और कट करने के बाद इसको आप अपने कपड़े में रखिएगा और सेम ऐसे ही आप अपने कपड़े को कट कर लीजिएगा और आस्तीन बन जाएंगे आपके, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारी पूरी आस्तीन की कटिंग कंप्लीट हो गई फ्रेंड्स। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा और अगर समझ में आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.